हलो फ्रेंड्स तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ सबकी पसिंदिदा रेसिपी सर्दियों के लिए स्पेशल आलू मेति के पराथे जो सुबर सुबर सर्दियों में गर्मा गर्म चाय के साथ खाने को मिल जाए तो मज़ा ही आजाता है और इन आलू मेति के पराथे को बनाने का एकदम आसान और सिंपल तरीका मैं आपको बताऊंगी जिससे आप मिंटो में अपने घर पर एकदम परफेक्ट आलू मेति के पराथे बना करके तयार कर सकते हैं जिससे आपके परांठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और बहुत सारी स्टफिंग आलू के स्टफिंग के साथ हम बनाएंगे तो सबसे पहले आपको इस तरह से ये फ्रेश मेथी ले लिनी है ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया रहती है और सीजन की सबजी है तो आपको इसे जरूर खाना चाहिए सबसे पहले आपको इन मेथी के पत्ते को तोड़ लेना है इस तरह से सभी मेथी के पत्ते हम तोड़ लेंगे और इनके जो डंठल है वो निकाल देंगे तो पूरी मेथी के आपको इसी तरह से पते तोड़ करके रख लेने हैं और फ्रेंड्स ये हरी मेथी जो होती है वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत जादा फायदेमेंद होती है इसमें काफी मातरा में फाइबर और एंटी ओक्सिडेंट तत्वा पाय जाते हैं जो सर्री से टॉक्षन को बाहर निकालता है जिससे आपका जो पेट है वो बढ़िया रहता है दुरूस्त रहता है किसी तरह का पेट दर्द नहीं होता अगर आपको कब्ज की प्रोब्लम रहती है तो वो भी दूर हो जाती है आपके पाचन दंतर को एकदम मजबूत बना देती है हरे मेथी तो आप इसे जरूर खाईएगा तो ये देखिए मैंने इन सभी मेथी के पत्ते जो थैं वो निकाल लिये हैं अब आपको इनको अच्छे से वोश कर लेना है तीन से चार बार पाने में इस तरह से पत्ते तोड़ने के बाद वोश कर लेना है और वोश करने के बाद अब आप इसे बारिक-बारिक कट कर ले इस तरह से आपको हाथ में ये हरी मेथी का इस तरह से गुच्छा लेना है और जितने भी आपके हाथ में आती है उस तरह के से आप ले लीजे और इस तरह से बारिक-बारिक कट कर ले तो इस तरह से मेथी को कट करने के बाद अब आपको इसे सायड रख देना है अब आपको एक बड़े बाउल में आटा लेना है मैं यहाँ पर तीन बाउल आटा ले रही हूँ quantity आप अपने जरूरत के according कम ज़्यादा कर लिजेगा जितने भी आपको परांठी बनाने हैं उसे साथ से आप आटा ले लिजेगा मैंने आपर गेहूं काटा लिया है तीन कप आटा ले के बाद आपको इसमें half cup बेसन डालेना है जिसे आपर आठो का टेज़्क जो है वो और भी अचा हैगा आप चाहें तो एक cup भी डाल सकते हैं और आप चाहें तो बिना बेसन डाले भी बना सकते हैं इसके बाद हम इसमें आड़ करेंगी स्वादनुसार नमक, मैंने याँ पर half टेबल स्पून नमक आड़ किया है और half टेबल स्पून ही मैं याँ पर अजवायन आड़ कर रही हूँ वो हरी मेथी आपको इसमें एड़ कर लेनी है और अब आपको इस आटे में हरी मेथी को मिक्स करते हुए और साथ ही थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करते हुए इसका एक डो लगा करके तयार कर लेना है और सर्दियों का टाइम है इसलिए पानी जो है वो आपको थोड़ा गरम लेना है नीड करने के लिए नीड करने के लिए इसमें आप थोड़ा थोड़ा गरम पानी एड करते रहें और इसका जो soft सा dough है वो लगा करके तयार करना है dough को आपको hard नहीं रखना है थोड़ा soft side ही रखना है आपको ये देखे इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करते वे इसका डो तयार करना है ऐसा नहीं कि एक साथ पानी एड़ कर लेना है और थोड़ी देर बाद आप देख पा रहे हैं इसका मैंने एक सोफ्ट सा डोर्व लगा करके तयार कर लिया है अब आपको इसमें एक घी लगा करके इसको अच्छे से कोट कर रही हूं और इसको आपको दस मिनट के लिए साइड में रख देना है सेट होने के लिए जब तक यह डो सेट होता है तब तक हम स्टफिंग तयार कर लेते हैं इसके लिए मैंने यहाँ पर यह पांसे च्छे बॉल्ड आलू लिए हैं म बॉल्ड आलू को आपको अच्छे से मैश कर लेना है आप चाहें तो कद्दू कस भी कर सकते हैं मैं इस तरह से हाथों से ही मैश कर रही हूं आलू को अच्छे से मैश करने के बाद अब आपको इसमें ड्राय मसाले एड कर लेने हैं जिससे टेस्ट अच्छा आता है तो इस के बाद आपको इसमें आदा चम्मच जीडा एड कर लेना है जिसे अच्छा टेस्टल आता है आदा नमक आइड कर ले नमक आपने 9 एं न चंहों कर लेना है तो इसकूरिंग कमिनी डाल लिएगा फिर आपको से यह कूटा हुआ साभुत धनिया होता है वह आपको एड बात 5 Sesाज में water या अधन कर लेंगी आपको क्शाइट कर लेना है साथ बारिक कट क्या ही हरी मिर्च कर रही हूं साथ ही बारिक क्या हुआ आपको प्याज कर ले लेना है फ़ता करें letter टां नी का टन टाल हैट काथि बारी कट क्या हुआ हरा धनिया भी मैं एड़ कर लोंगी हरे धनिया की जो मोटे डंठल है वो मैंने निकाल दिये हैं और आपको इन सभी चीजों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपकी जो यह स्टफिंग है वो बन करके तयार हो जाएगी इस तरह से बना आठे बनाने हैं तो दूसरे तर जो हमने आठा सेट होने के लिए रखा था उसे भी आपको हलका सा नीड कर लेना है और आपका जो यह डो है वो भी रैडी हो गया है अब आपको साइड में थोड़ा सा सूखा आठा लेना है और सबसे पहले हम आठे से लोई बनाकर के पाले और फिर आपको इसे हलका सा बेल लेना है लोई को हलका सा बेलने के पाद इसमें आपको स्टफिंग भरनी है जितने भी स्टफिंग आपको पसंद है उसे साब से आप इसमें स्टफिंग भर लीजे मैं यहाँ पर दो चम्मच स्टफिंग भर रही हूं यह देखिए भर भर के चमश मैंने इसमें डाली है दो से तीन चमश के करीब और यह बिल्कुल भी बहार नहीं निकलेगी स्टफिंग आप देख पा रहे हैं इसमें मैंने प्याज और हरी मिर्श भी डाला है तिर भी यह बहार नहीं निकलेगा इस तरह से अब आपको चारो तरफ से आटे इकुली फेल दी है जिससे आपकी स्टफिंग बहार नहीं निकलेगी तो यह प्राठा हमने बेल करके रैडी कर लिया है अब आपको एक तवा लेना है आपको इसके उपर पराठा डालना है और इस तरह से एक साइड से सिख जाने के बाद आपको इसे पलट देना है और दूसरी साइड से उसे तरह सेक जाता है तब आपको पहली साइड है उसके उपर आपको घी लगाना है या फिर आप और नहीं वा या पासफिर देश्ची घी का उजस करते हैं और विदिक था उस प्राटों हेल्टे अच्छा आ जा दो परत भाड़ दें और जबसे दूसर टाइम पल्टें तो आपको गेस की फ्लेम को मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम पर आपको इसे पकाना है ताकि इसमें क्रिस्पी नेस आई जले ना और अच्छे से अंदर तक पक जाए और दोनों साइड इस तरह से उलट-पुलट करते हुए घी लगा देना है जिससे अच्छा है घी का प्रांठों में और अच्छे से पक भी जाता है घी लगाने से ये देखे कितना अच्छा कलर आया है और जो स्टफिंग हमने भरी थी वह बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है और इकदम बढ़िया आलूमेति का यह प्रांठा जो है वो बनकर के तयार हो गी में सेखने से आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा कलर आया है चारों तरफ से इकवली अच्छा से पक गया है ऐसा नहीं कहीं से जल गया है एकदम बढ़िया ब्राउन कलर आ गया है इसमें पकने के बाद तो अब हम इस परांठे को प्लेट में निकाल लेते हैं और बाक आपको गेस की फ्लेम को फुल लखना है और दूसरी बार पलटते हैं तब आपको गेस की फ्लेम को मीडियम कर देना है ताकि प्रांठे के उपर अच्छा ब्राउनिश कलर लाने के लिए आपको इसे मीडियम फ्लेम पर इस तरह सी हलकाल का दबाते हुए और चारों तरफ गी लगाते हुए इसे अच्छे से तवे पर पका लेना है अच्छे से सेक लेना है ऐसा करने से आपके परांठे जो है वह बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट परांठे बन करके तयार होंगे जो खाने में बहुत ज्यादा टेस्ट्री लगते हैं तो यह इस तरह से बना लेने हैं मैं आपको अंदर से इस परांठे की स्टफिंग दिखा देती हूं कितनी भर-भर के हमने स्टफिंग की है फिर भी बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली है और इकदम बढ़िया परांठे बन करके तयार हुए है तो एक बर आप इस तरह से इस तरीके बहुत टेस्टी परांठे बनकर तयार होते हैं आप गर्मा गरम परांठो को अचार और दही के साथी कर सकते है घरम गरम चाय के साथ बहुत टेस्टी लगेंगेойти दो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो चली दोस्तों आप इस डिलिशियस आलू मेती के पराटो कम मजा लीजे मैं मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई